Hello friends, मैं Namita, plants of paradise channel में आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, हम एक पौधे से न जाने कई पौधे कटिंग के द्वारा तैयार कर सकते हैं और अपने घर बाहर हरियाली फैला सकते हैं। फ्रेंड्स, इस समय हम आसानी से कई पौधों की कटिंग लगा सकते हैं। ये समय यानी जनवरी और फरवरी का महीना बहुत अच्छा समय होता है पौधे की कटिंग को लगाने का और उन्हें ग्रो करने का। फ्रेंड्स, यहाँ जितने भी पौधे हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं, ये सभी कटिंग से ग्रो हुए हैं। इस समय पर पौधों की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। कटिंग तो अनगिनत पौधों की हम लगा सकते हैं, लेकिन ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए हम पंद्रह पौधों की कटिंग को लगाने के लिए इस वीडियो में बता रहे हैं। आगे की कटिंग के विषय में हम दूसरी वीडियो में आपको बताएंगे। तो यहाँ सबसे पहले हमें कटिंग को जिस भी पॉटिंग मिक्स में लगाना है उसको हम तैयार करेंगे। तो इसके लिए यहाँ हमने 70% सैंड, 20% सॉइल और 10% के करीब वर्मी कंपोस्ट को लेकर के मिलाया है। पॉटिंग मिक्स में थोड़ी सी फंगिसाइड को भी ऐड करेंगे, जिससे कि इसमें किसी भी तरह का फंगस का अटैक ना हो। अब सारे पॉटिंग मिक्स को अच्छी तरह से मिला करके तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर सिर्फ सैंड में फंगिसाइड मिला करके भी पॉटिंग मिक्स को तैयार कर सकते हैं। अगर आप इसमें सॉइल और वर्मी कंपोस्ट नहीं भी मिलाते हैं, सिर्फ सैंड और फन, थोड़ा फंगिसाइड मिला करके भी पॉटिंग मिक्स को तैयार करते हैं तो उसमें भी कटिंग बहुत अच्छे से ग्रो हो जाती है। दोनों ही तरह के पॉटिंग मिक्स बहुत ही अच्छे हैं कटिंग के लिए। अब सारी पॉटिंग मिक्स अच्छी तरह से मिल जाने के बाद तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने थर्माकोल का एक बॉक्स रखा है जिसमें कि हम बहुत अच्छे से कटिंग लगा सकते हैं और इसमें हमने होल कर लिया है जिससे कि इसका ड्रेनेज होल बना लिया है। और इसके साथ ही साथ हम इसमें प्लास्टिक के ग्लास में हम लगा सकते हैं और इस तरह के कंटेनर जो प्लास्टिक के कंटेनर जो घर में होते हैं उसमें भी हम कटिंग को लगा सकते हैं। ये ग्लासेस हैं, इसमें हम लगा सकते हैं, नीचे ड्रेनेज होल बना ले। इसके साथ ही साथ जो ग्रो बैग आते हैं, हम नर्सरी से कुछ भी प्लांट लेकर आते हैं तो वो जो ग्रो बैग खाली हो जाते हैं छोटे, उसमें भी हम पॉटिंग मिक्स को भर करके कटिंग को बहुत आसानी से और अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हैं। यहाँ तक कि हम 8-10 इंच के जो पॉट होते हैं उसमें भी हम कई कटिंग को एक साथ लगा करके ग्रो कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने देखिए छोटी-छोटी सी कंस्ट्रक्शन वाली जो गिट्टी होती है वो हमने लिया है और सारे जितने भी पॉट में हमें लगाना है कटिंग, उसमें उसके ड्रेनेज होल में हम सारी गिट्टी को भर देंगे और उसके बाद हम कटिंग को लगाएंगे पॉटिंग मिक्स को भरने के बाद। यहाँ सारे पॉट में मिट्टी को भर देने के बाद हम मिट्टी के ऊपर थोड़ा सा पानी का छिड़काव कर देंगे। इससे कटिंग जो है बहुत आसानी से लग जाती है, ज़्यादा प्रेशर देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो सबसे पहले हम ड्रेसिना की कटिंग को लगाएंगे। ये ड्रेसिना का ही प्लांट है और ये कटिंग से ही तैयार किया गया है ये प्लांट। फ्रेंड, कटिंग हम कोई भी लगाएं, लेकिन अगर हमें एक से ज़्यादा कटिंग मिल जाती है तो हम 2-3 कटिंग अगर ज़्यादा लगा देते हैं तो बहुत हो सकता है एक कटिंग अगर किसी वजह से नहीं ग्रो होती है तो दूसरी तीसरी ग्रो हो जाएगी, इसलिए हमें एक से ज़्यादा कटिंग को लगाना चाहिए। तो यहाँ देखिए हमने मिट्टी को गीला कर लिया है, अब हम इसमें ड्रेसिना की कटिंग को लगा देंगे। तो नोड एरिया इसमें बहुत पास पास होता है और थोड़ा सा हम नीचे से थोड़ा तिरछा कट लगाएंगे और उसके बाद हम इसको पॉट में लगा देंगे। किसी भी कटिंग को लगाते समय उसकी एक या दो नोड एरिया, यानी नोड एरिया जो जहाँ से लीव्स निकलती हैं उसको अगर हम मिट्टी में दबाते हैं तो वहाँ से हमारा प्लांट बहुत तेज़ी से और बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है। तो देखिए यहाँ हमने दो कटिंग को लगाया है, ड्रेसिना की दो कटिंग को हमने इसमें लगा दिया है। आपके पास अगर तीन चार भी है तो भी आप लगा दीजिए, जैसे जैसे ग्रो होता जाएगा आप उसको वहाँ से हटा करके दूसरे किसी पॉट में रिपॉट कर सकते हैं। कटिंग को लगाने के बाद मिट्टी को अच्छी तरह से कटिंग के चारों तरफ से दबा दिए। इसी तरह ड्रेसिना की ये दूसरी वैरायटी है, इसकी भी कटिंग सेम उसी तरह से लगेगी और इसको भी मिट्टी में अच्छी तरह से लगा करके हम दबा देंगे। दूसरी कटिंग कोलियस की लगाएंगे। कोलियस कई डिफरेंट कलर में आती हैं जो देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। हम अलग अलग कलर के कोलियस की भी कटिंग लगा करके ग्रो कर सकते हैं। ये दूसरे कलर का कोलियस का कटिंग है, इसको हमने इसी पॉट में लगा दिया है ग्रो होने के लिए। ये बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएगा। आप चाहे एक ही पॉट में लगा दें या अलग पॉट में लगा दें। तीसरी कटिंग पर्पल हार्ट की लगाएंगे। पर्पल हार्ट की कटिंग छोटी सी छोटी कटिंग भी लग जाती है। हम छोटी या बड़ी दोनों तरह की कटिंग को लगा लगा सकते हैं। ये पानी में भी बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है और ये किसी भी तरह के पॉटिंग मिक्स में, किसी भी तरह की मिट्टी में अगर हम इसको लगा देंगे तो बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। पर्पल हार्ट के प्लांट में बैंगनी कलर के ही छोटे छोटे से फूल आते हैं जो देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। चौथी कटिंग snake plant की लगाएंगे। ये snake plant का कटिंग से तैयार किया हुआ ही प्लांट है। यहाँ हम snake plant की पत्तियों को कट करके पॉटिंग मिक्स में लगाएंगे। snake plant की पत्तियों की छोटी सी छोटी कटिंग भी बहुत अच्छे से ग्रो हो जाती है। इसमें बहुत जल्दी ही रूट्स डेवलप हो जाते हैं और ये प्लांट बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन रिलीज करता है। पांचवी कटिंग एलोवेरा प्लांट की। फ्रेंड्स, एलोवेरा के बड़े प्लांट के साइड से कुछ बेबी पप्स निकलते हैं। उन बेबी पप्स को हमें निकाल करके मिट्टी में ग्रो कर देना चाहिए, जिससे कि ये बहुत तेज़ी से ग्रो हो जाते हैं और फिर किसी पॉट में हम इन्हें रिपॉट कर देते हैं तो ये बड़े प्लांट हो जाते हैं। हालांकि ये जितने भी यहाँ प्लांट रखे हैं ये सब बेबी पप्स के द्वारा ही लगाए हुए हैं। हमने कभी भी लीफ से एलोवेरा को अभी तक नहीं लगाया है, इसलिए मैं आपके सामने ये नहीं शो करूंगी कि ये लीफ से भी ग्रो हो जाता है। हमने हमेशा बेबी पप से ही लगाया है, इसलिए मैं आपको बेबी पप से ही लगाना बता रही हूँ। तो ये एलोवेरा का बेबी पप्स है और बेबी प्लांट है और इसको हमने मिट्टी में ऐसे लग, लगा करके दबा देंगे चारों तरफ से और फिर ये धीरे धीरे ग्रो हो जाएगा और बड़े प्लांट में डेवलप हो जाएगा। छठवीं कटिंग सिंगोनियम प्लांट की। सिंगोनियम प्लांट हार्ट के आकार की पत्तियों वाला एक इंडोर और आउटडोर दोनों जगह रखे जाने वाला खूबसूरत पौधा होता है। पौधे की बहुत सारी वैरायटी होती है।
सिंगोनियम प्लांट के ब्रांच में ऊपर की तरफ ही एरियल रूट निकलती रहती हैं, वहीं से प्लांट को कट करके तोड़ करके कटिंग लगाने से प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। इस तरह से हम सिंगोनियम की कटिंग को मिट्टी में लगा देंगे। सातवीं कटिंग टैंगल हार्ट की। टैंगल हार्ट प्लांट की कटिंग बहुत ही आसानी से लग जाती है। इसकी छोटी सी छोटी कटिंग भी हम लगा सकते हैं या एक लंबी कटिंग को लेकर के और पॉटिंग मिक्स में गोलाई में हम इसको दबा देते हैं तो ये बहुत जल्दी ही ग्रो कर जाती है। ये सकलेंट वैरायटी का प्लांट है और इसका ग्रो होना इतना आसान है कि ये अगर टूट करके पॉट में किसी भी पॉटिंग मिक्स में गिर जाए, किसी भी मिट्टी में गिर जाए तो ये अपने आप बहुत जल्दी ग्रो होने लगती है। आठवीं कटिंग मनी प्लांट की। मनी प्लांट के पौधे को पानी और मिट्टी दोनों में ही ग्रो किया जा सकता है। मनी प्लांट के ब्रांच में से भी एरियल रूट निकलती है। इसके साथ ही साथ इसके नोड एरिया का को भी हम मिट्टी में दबाएंगे। जहाँ से लीव्स निकलती है उसको नोड एरिया कहते हैं, तो उसको भी, भी हम मिट्टी में दबा देंगे, जिससे कि प्लांट बहुत तेज़ी से ग्रो कर जाता है। इस तरह से हम कटिंग को लगा करके मिट्टी को अच्छी तरह से दबा देंगे। नौवीं कटिंग क्रोटन की। क्रोटन की भी बहुत सारी वैरायटी होती है। यहाँ जो हमने प्लांट लगाया है ये भी कटिंग से लगा हुआ है। क्रोटन के कटिंग की दो नोड एरिया को मिट्टी में दबा देंगे। यहाँ हमने दो तरह के क्रोटन को ग्रो बैग में लगाया है, आप अलग-अलग भी इसको लगा सकते हैं। और इस तरह से मिट्टी को हम अच्छी तरह से दबा देंगे। दसवीं कटिंग जेट प्लांट की। जेट प्लांट की छोटी और बड़ी दोनों तरह की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। जेट प्लांट जो है लीव से भी बहुत अच्छे से ग्रो कर जाता है। किसी भी कटिंग को ग्रो होने में कोई भी परेशानी नहीं होती, बस हमें इसके पानी का ख्याल रखना चाहिए। बार बार इसमें पानी नहीं डालना चाहिए। जब मिट्टी सूखी लगे तो हमें पानी का स्प्रे ऊपर से कर देना चाहिए। ग्यारहवीं कटिंग टर्टल वाइन की। टर्टल वाइन की छोटी या बड़ी दोनों तरह की कटिंग को हम ग्रो कर सकते हैं। ये बहुत ही कम केयर वाला प्लांट है और बिगनर्स के लिए ये प्लांट बहुत ही अच्छा होता है। बारहवीं कटिंग पत्थरचट्टा प्लांट की। पत्थरचट्टा प्लांट की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। इसकी छोटी या बड़ी दोनों तरह की कटिंग को लगाया जा सकता है। इस प्लांट का इस्तेमाल कई तरह की दवाइयों के बनाने में किया जाता है। तेरहवीं कटिंग एंजॉय पोथोस की। ये भी मनी प्लांट की ही एक वेराइटी होती है। इस प्लांट में भी रनर निकलते हैं और नीचे छोटी-छोटी रूट्स होती हैं। रूट्स और नोड एरिया को मिट्टी में अच्छी तरह से जब हम दबा देते हैं तो ये कटिंग बहुत अच्छे से और जल्दी ग्रो हो जाती है। चौदहवीं कटिंग चाइनीज़ वायलेट प्लांट की। चाइनीज़ वायलेट प्लांट की छोटी सी छोटी कटिंग भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। नीचे से कुछ पत्तियों को हटाकर हम इसके नोड एरिया को पॉटिंग मिक्स में दबा देंगे तो ये प्लांट जो है बहुत आसानी से ये कटिंग ग्रो हो जाएगी।
पंद्रहवीं कटिंग रियो प्लांट की। पर्पल और ग्रीन लीव्स वाला ये प्लांट बहुत ही सुंदर होता है। प्लांट की कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। इसके साथ ही साथ ये प्लांट जिस भी पॉट में होता है उसमें मल्टीपल होता रहता है, तो उसमें से हम रूट्स के साथ भी इसको निकाल करके लगा सकते हैं। ये बहुत आसानी से और जल्दी ग्रो हो जाने वाला प्लांट होता है। सोलहवीं कटिंग स्पाइडर प्लांट की। स्पाइडर प्लांट को हम दो तरह से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट में से भी रनर निकलते हैं जिसमें नीचे छोटे-छोटे रूट्स निकलते हैं। इन रनर्स को हम स्पाइडर प्लांट के पॉट के बगल में कोई दूसरा पॉट रख करके उसकी मिट्टी में दबा देते हैं तो भी ये प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो कर जाता है। और दूसरा कि इस रनर को हम काट लेते हैं और जो इसमें नीचे रूट्स होती हैं उसको हम अलग से किसी पॉट में लगा देते हैं इसकी कटिंग को, तो भी ये प्लांट जो है बहुत अच्छे से ग्रो कर जाता है। सत्रहवीं कटिंग लालसा प्लांट की। लालसा प्लांट की हम आपको दो वैरायटी की कटिंग लगाना बताएंगे। तो ये पहली वैरायटी है जिसमें इसकी लीव्स जो होती है ब्राउन कलर की होती है और इसकी छोटी या बड़ी सभी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। साथ ही साथ इसको हम रूट से भी निकाल करके रिपोर्ट कर सकते हैं, लगा सकते हैं और ये बहुत अच्छे से ग्रो हो जाती है। इसके साथ ही साथ हम जो दूसरी लालसा प्लांट की कटिंग आपको बताएंगे, दूसरी वैरायटी की, उसकी पत्तियां थोड़ी ग्रीन होती हैं, तो उसको भी इसी तरह से भी हम लगा सकते हैं। रूट्स के ज़रिए भी हम निकाल के लगा सकते हैं और कटिंग के ज़रिए भी हम पॉटिंग मिक्स में लगा सकते हैं। लालसा प्लांट की भी कटिंग बहुत आसानी से और बहुत जल्दी ग्रो हो जाती है। तो फ्रेंड्स, इस तरह सारी कटिंग लग गई है और चूँकि पॉटिंग मिक्स पहले से गीला किया गया था तो इसमें भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। जब मिट्टी सूखी लगेगी तो हम इसमें पानी डालेंगे और थोड़ा सेमी शेड एरिया में रखेंगे। थोड़े दिन के बाद, तीन चार दिन के बाद हम इसको फिर से धूप में रखने लगेंगे। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और यदि अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, लाइक शेयर कमेंट कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे मेरे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। धन्यवाद।